अंग्रेजी सत्ता को bharat की जमीन से उखाड़ फेंकने के लिए गांधी जी के नेतृत्व में जो अंतिम लड़ाई लड़ी गई थी, उसे अगस्त क्रांति के नाम से जाना गया है। 9 अगस्त को पूरा bharat अगस्त क्रांति दिवस मनाता है। अगस्त क्रांति दिवस के उपलक्ष्य पर मसूरी कांग्रेस ने राष्ट्रपति महात्मा गांधी के चित्र पर माल्यार्पण कर देश को आजादी दिलाने वाले शहीदों और आंदोलनकारियों को याद किया। मसूरी क्रांति अध्यक्ष अमित गुप्ता ने कहा कि 8 अगस्त 1942 को bharat छोड़ो आंदोलन की शुरुआत की गई थी और 9 अगस्त को स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों को गिरफ्तार कर जेल में भेज दिया गया था, जिसके बाद से इस दिन को अगस्त क्रांति के रूप में मनाया जाता है। अमित गुप्ता ने कहा कि bharat विविधताओं का देश है और हमें अपने नौनिहालों को भी आज़ादी के बारे में बताना चाहिए, किस प्रकार से शहादत देकर हमारे पूर्वजों ने हमें खुली हवा में सांस लेने का अधिकार दिलाया।
देखिए, 8 अगस्त 1942 को bharat जोड़ो, bharat छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई थी। bharat छोड़ो आंदोलन की जब शुरुआत हुई तो ठीक 9 अगस्त की रात को ही हमारे जितने भी कांग्रेस के वरिष्ठ नेता थे bharat छोड़ो आंदोलन के, उनको सबको अंग्रेज़ों द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया था। तो उसके पश्चात से ही आज तक इसे क्रांति दिवस के रूप में, अगस्त क्रांति दिवस के रूप में मनाया जाता है। आज हम सबसे पहले उन सब जितने भी हमारे शहीद हैं, जिन्होंने इस bharat को आज़ाद कराने के लिए अपनी कुर्बानियाँ दी, बलिदान दिए, उन सबको नमन करते हैं और आने वाली युवा पीढ़ी से अनुरोध करते हैं कि वो इतिहास में उनके बारे में पढ़ते तो हैं, लेकिन हमें, हम सबको उनके पदचिन्हों पे चलना चाहिए, उनसे प्रेरणा लेना चाहिए, क्योंकि ये जो देश है वो हम सबका देश है, विभिन्नता का, एकता का देश है। इसमें एकता बनाए रखने के लिए जिस तरह से उन्होंने अपनी कुर्बानियाँ दी हैं, इसी तरह से हमारे आज की युवा पीढ़ी को भी इस देश के प्रति सोचकर उनसे प्रेरणा लेनी चाहिए।
आप देख रहे हैं dakhal news.